नमस्कार आप देख रहे हैं जीवनियूज तो दोस्तो वक्त होगह हैं दोपार की बड़ी खबर को जानने का तो उसे पहले अगर आपने अभी तक जीवनियूज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दिस जाकर जीवनियूज को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बिलको ओन कर दीजिए और 370 पर अन्य देशों को हस्तक्चेप नहीं करना चाहिए भारत एक जिवन्त लोकतंत्र का देश है आपको बताया दे कि जम्मु कस्मिर से अनुचे 370 हटाने का मलेशिया और तुर्की ने विरोध किया था मलेशिया के प्रधानमंतरी महातीर मुहंबद ने भारत के खिलाफ अंतरास्टी ये मंचों पर मोर्चा खोले हुए है वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान भी से मुद्दा बना कर पूरी दुनिया के सामने राग अलाप रहा है Amazon की निवेश पर बोले पियूश गोयल कहा भारत पर नहीं किया कोई एहसान जिहां किंद्रिय वाड़े जेवम उध्योग मंतरी पियूश गोयल ने व्रिहस्पतिवार को कहा कि Amazon भारत में निवेश कर कोई उसका एहसान नहीं कर रही उन्होंने यह भी सवाल उठाया कि ओनलाइन कारोबार मंच उपलब्द कराने वाले कमपनी अगर दूसरों का बजार भी गाड़े वाली मुल्य निती पर नहीं चल रही है तो उसे इतना बड़ा घाटा कैसे हो सकता है दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ती जीफ बेजोस ने भारत में एक अरब डॉलर के निवेस की घोशना के एक दिन बाद पियूस गुजल ने ये बाते कही है उन्होंने कहा कि ई-कॉमर्स कमपनियों को भारतिय नियमों का पालन करना चाहिए उन्हें कानून में छिद्र ढूंड कर पिछले दरवाजे से भारतिय बहुब्रांड खुद्रा चेत्र में परवेश करने का प्रयास नहीं करना चाहिए प्रकास अम्बेडकर ने CAA और NRC को लेकर मोधी सरकार पर कसातंज 24 जनवरी को भारत बंद का किया एलान जिहां पउजन अगारी के वध्यक्च प्रकास अम्बेडकर ने CAA और NRC को लेकर केंदर सरकार पर हमला बोला है उन्होंने केंदर की नीतियों पर सवाल उठाते हुए कहा कि आज RSS, NRC और CAA के माध्यम से देश में एक नया सिस्टम लाना चाहती है RSS कभी बराबरी की बात नहीं करती है, गैर बराबरी की विचारधारा पर काम करती है और आज ये एक विचारधारा की लड़ाई है आपको बता दे कि महारास्ट के मुंबई सहर में CAA और NRC के विरोध में एक बैठक बुलाई गई थी इस बैठक में 35 से अधिक संगठनों ने हिसा लिया, यह बैठक वंचित बहुजन अगाडी के नेता प्रकास अंबेडकर द्वारा बुलाई गई थी जहां बैठक में CAA और NRC के खिलाफ महाराश्रों में 24 तारी को बंद का एलान किया गया है बिजेपी और कॉंग्रेस आज कर सकती है उम्मिद्वारों के नामों की घोशना जहां बिजेपी दफ्तर में देर रात तक केंद्रिय कमेटी की बैठक हुई इस बैटक में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी, राष्टिय धक्च अमित्सा और राष्टिय कारेकारी धक्च जेपी नड़ा सहित कई लोग सामिल थे इससे पहले कॉंग्रेस पार्टी की भी अहम बैटक हुई अब राष्टिय के निताओं का कहना है कि सुकरवार को दो पहर के बाद कॉंग्रेस की सुची जारी हो सकती है सुत्रों की मारे तो कई सीटों पर नामों को लेकर अभी अंतिम फैसला नहीं हो पाया है राहूल गांधी ने कहा दविंदर सिंग को कौन दे रहा था सर्रक्षन मामले पर पीएम और ग्रिह मंतरी खामोस क्यों जिहां कॉंग्रेस के पुर्व अध्यक्ष राहूल गांधी ने कस्मीर घाटी से पुलिस अधिकारी दविंदर सिंग की गिरफतारी को लेकर व्रिहस्पतिवार को प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी, ग्रिमंतरी अमित साह और राष्टिय सुरक्षा सलाकार अजीत डोभाल की कतित खामोसी को लेकर सवाल किया है उन्होंने ट्वीट कर कहा कि DSP दविंदर सिंग ने अपने घर पर तीन ऐसे अतनकवादियों को अपने घरों में पनाह दी थी और उन्हें दिल्ले लजाते हुए पकड़ा गया था जिनके हाथों में भारतिये नागरिकों के खुन लगा हुआ है सरद पवार ने कहा कईयों ने सोचा कि मैं रिटायर होंगा लेकिन लोगों ने होने नहीं दिया जिवा महराष्ट की सिवसना एंसिपी और कॉंग्रिस कटबंधन सरकार के मुखे रणनितिकार माने जाने वाले एंसिपी प्रमुख सरद पवार ने गुरुवार को कहा कि यद्धपी अनेक लोगों ने सोचा कि वह सक्रिय राजनिती से सेवा निवरित हो जाएंगे लेकिन राज्य के लोगों खासकर युवाव ने ऐसा होने नहीं दिया वह अपने ग्रेह छेत्र बारामती में क्रिसी विज्ञान केंद्र में क्रिसी परदर्शनी के उद्धाटन अवसर पर बोल रहे थे इस दोरान मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे भी मुझूद थे पव ठाकरे और उपमुख्यमंत्री अजीद पवार ने पुष्प गुच्छ देकर उनका स्वागत किया